यार it's a matter of our life. अब वो क्वेश्चन मार्क आके खड़ा हो चुका है जहां पर अगर मैंने एक गलत डिसीजन लिया ना, मेरी लाइफ का जो ट्रैक है वो पूरी तरह से चेंज हो जाएगा। Now it's time to decide, college की तरफ भागना है कि branch की तरफ भागना है। क्यों? क्योंकि अल्टीमेटली हम अपने आप को एक बहुत अच्छी पोजीशन पर एक टाइम के बाद देख रहे होते हैं। बहुत सारे कॉन्फ्लिक्ट्स होते हैं, बहुत सारे लोग आते हैं जो हमें बहुत सारा ज्ञान दे रहे होते हैं और वो ये कह रहे होते हैं ये college बहुत अच्छा है, कोई कहता है ये branch बहुत अच्छी है। इन सब का सॉल्यूशन लेकर तुम्हारे बाबा जी आ गए हैं। फाइनली इस वीडियो में तुमको वो छह पॉइंट मिल जाएंगे जिन पर अगर तुम ठंडे दिमाग से सोचोगे तो वो तुम डिसाइड कर पाओगे कि तुम्हें college की तरफ भागना है कि branch की तरफ, और branch की तरफ भी भागना है तो किस branch की तरफ तुमको जाना है, यह भी इस वीडियो में तुम्हें मिल जाएगा, पता चल जाएगा। तो समझो, सबसे पहली चीज, अब जब भी अपन लोग किसी college की बात करते हैं तो कई लोगों को यह दिखता है कि यार सबसे पहले यह देखो इस college का placement कहां पर जा रहा है। ऑब्वियसली सब placement के बारे में सोचते हैं, भाई अपने आप को चार साल के बाद एक जॉब में देखना है कि नहीं देखना है। मगर इसके अलावा भी बहुत सारे क्वेश्चंस हैं। काउंसलिंग प्रोसेस भी अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी वो छह पॉइंट बाकी हैं जिन पर मैं तुमसे बात करना चाहता हूं, बट उन बात करने के पहले तुम्हारे लिए मेरे पास कुछ और भी है, और वो ये है कि अभी अपन ये सोच रहे हैं कि मैं किस college की तरफ भागूं, मेरी काउंसलिंग कब होगी, किस डेट पर स्टार्ट होगी, क्या मेरे से कोई अपडेट मिस तो नहीं हो रही। तो इस सब का सॉल्यूशन लेकर, क्योंकि यार ये जो है ना, ये लाइफ का सवाल है। मतलब मैं ये सोचूं कि एक कोर्स लेने से क्या मेरी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी? हाँ, बहुत हद तक हो जाएगी, क्योंकि एक गलत डिसीजन और पूरी की पूरी गाड़ी गलत ट्रैक पर चली जाएगी। सो मैं तुम्हारे लिए इसका सॉल्यूशन लेकर आया हूं कैरियर 360 का एक कोर्स, जो कि है B.Tech Companion. B.Tech Companion एक कोर्स है। जब मैंने इस कोर्स को देखा तो मुझे बहुत ही अच्छा लगा। इनफैक्ट मैं ये सोच रहा था कि ये मुझे क्यों नहीं मिला, क्योंकि मेरे अंदर दिमाग में जितने भी क्वेश्चंस हैं उन सारे क्वेश्चंस के आंसर मुझे यहां पर मिल रहे हैं। बेसिकली इस कोर्स के अंदर आपको मिलेंगे फोर इंग्रेडिएंट्स, मतलब चार इसके पार्ट हैं। college प्रेडिक्शंस, अगर ये ही नहीं पता चला कि मुझे कौन से college मिल सकते थे, तो जो मुझसे कोई बोलेगा यार क्या है ना, आजकल ना काउंसलिंग में भी कमीशंस वाले जो है ना बहुत घूम रहे होते हैं। मतलब ऐसे कई एग्जाम्पल्स हैं, बिहार की बात करें, यूपी की बात करें, वहां पर बहुत सारे college के रिप्रेजेंटेटिव्स पहुंच जाते हैं, बोलते हैं हमारा college तो इतना अच्छा है, एक बढ़िया सा ब्राउचर बनाते हैं और वो दिखाने के बाद हमसे बोलते हैं इस college में एडमिशन ले लो। तो हमने उस college में ले लिया। जब उस college में अंदर जाते हैं तो पता चलता है कि वो college तो भाई हमारे लायक ही नहीं था, वो दिखा कुछ और रहे थे, वो हमारे पैसों से ही वो बिल्डिंग बनने वाली है। तो ये जो चीजें हैं, ये अगर मुझे पहले से ही पता हो कि किस college में मुझे एडमिशन मिल रहा है, कितना आसान हो जाएगा। सेकंड है बीटेक एल्मनिक।
Third is live webinar and fourth is regular updates. अब इन सब के अंदर क्या है, तो बेसिकली college प्रेडिक्शन के अंदर आपको 3000 प्लस कॉलेजेस में से आपको यह पता चल जाएगा कि आपके मार्क्स के अकॉर्डिंग, आपकी रैंक के अकॉर्डिंग कौन सा बेस्ट है, and that too state wise, that too gender wise आपको यह पता चल जाएगा। और आपको एक काउंसलर मिल जाएगा भाई कि आपको यह पता चल जाएगा कि यार ये वाला मुझे college लेना चाहिए था कि नहीं, क्योंकि अगर मुझे यह नहीं पता चला कि यह college मिल रहा था और मैंने नहीं लिया तो आप अपने साथ कितना बड़ा नुकसान कर रहे हो, सोचना इस बात पर। सेकंड जो अपने पास आता है बीटेक एल्मनिक। बीटेक एल्मनिक में आपको एक्चुअली देखो कई क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जो जनरल होते हैं, बहुत सारे लोगों के होते हैं, तो उन सारे क्वेश्चंस को एक बुकलेट में 1000 प्लस फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस को एक बुकलेट में प्रिंट करके आपके घर पहुंचा दिया जाएगा। आप जब आपके पास टाइम है उसको देखो, उसको पढ़ो, आपकी जो प्रॉब्लम्स हैं, जनरल प्रॉब्लम्स हैं, उसका सॉल्यूशन वहीं पर मिल जाएगा। तीसरी बात, हर इंसान अलग है, उसके डाउट्स अलग हैं, उसके क्वेश्चंस पूछने का तरीका अलग है, हो सकता है उसको समझाने का भी तरीका अलग हो सकता है। तो इसीलिए आपके पास है लाइव वेबिनार्स। लाइव वेबिनार में आप एक्सपर्ट से डायरेक्ट बात करोगे, वन टू वन आपकी बात हो जाएगी, आपको ये सॉल्यूशन मिल जाएगा कि हाँ मुझे ये branch लेनी चाहिए कि नहीं मेरे interest के अकॉर्डिंग। और ये ही सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है, क्योंकि अब हमें एक ऐसा बंदा चाहिए जिसके पास नॉलेज हो, जो अनबायस्ड हो, जो किसी college की तरफ बायस्ड नहीं है, जो हमारे लिए हो और हमें सही डायरेक्शन बता सके। मतलब मैं तुमको जो लास्ट पॉइंट है इसमें एक बात ऐड करूंगा, एक फॉर्म तो मैं फिल नहीं कर पाया था यार, जस्ट because कि मुझे वो अपडेट ही नहीं मिली थी। और अपडेट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है जब टाइमली आपको मिलती है। तो मैं हमारे पास है बीटेक अपडेट्स और ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इसीलिए ये जो कोर्स है B.Tech Companion आपके लिए बेस्ट है। इसकी प्राइस है ये, और अगर आप चाहते हो कि डिस्काउंट मिल जाए, जो कि आपको मिलना ही चाहिए, अब बाबा जी से आप जब सुन रहे हो तो, तो BABA10 इसका कोड है, ये है कोड, ये है प्राइस। जल्दी से जाओ, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दी हुई है और इसको चेक करो कोर्स को। और यार ये मैटर मैंने फिर कहा लाइफ का है, कोर्स के बारे में मत देखो, लाइफ के बारे में देखो, सही डायरेक्शन के बारे में देखो, वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। Now coming to the point, जो मैंने आपसे कहा था कि ये 6 पॉइंट जो है ना, इनका दिमाग में बहुत ज्यादा रखना जरूरी है जब आप सोचते हो college के बारे में या branch के बारे में। तो सबसे पहला पॉइंट है अपनी प्रायोरिटी सेट करो कि भाई college की तरफ अपन को जाना है कि branch की तरफ। तो मैं कहूंगा आपसे कि पहले ये देखो कि किस किस college में आपको एडमिशन मिल सकता है आपकी रैंक के बेस पर, उसके अकॉर्डिंग आप अपने college की रैंकिंग डिसाइड करो कि मुझे ये college मिल सकता है, फिर ये college, फिर ये college, फिर ये college. अब आप ये सोचोगे कि मैं कैसे ये डिसाइड करूं कि कौन से कॉलेजेस मिल सकते हैं, मैंने आपको सॉल्यूशन दे दिया है वो कोर्स। इसके बाद अब आप उस college में रिसर्च करो जब आप उस college के बारे में रिसर्च करोगे, हो सकता है जो आपको अपडेट दी जा रही है वो आज से चार साल पुरानी है, पांच साल पुरानी है। हो सकता है कि इस समय करंटली उसकी रैंकिंग बहुत नीचे हो गई है, दूसरा college है जिसकी रैंकिंग बहुत ज्यादा है। एक स्टूडेंट है लास्ट ईयर का मेरा, उसने ना एडमिशन आईआईटी की जगह बिट्स पिलानी में ले लिया। क्यों लिया? उसने कहा वहां पर मुझे मजा नहीं आ रहा था, बिट्स पिलानी में रिजर्वेशन नहीं था, मुझे लगा कि मैं उनके साथ बैठूंगा जिनकी रैंक लगभग मेरे बराबर है, मुझे एनवायरनमेंट बहुत इंपॉर्टेंट मिलेगा, ऐसा एनवायरनमेंट मिलेगा जहां पर मैं डिस्कशन कर सकता हूं, मैं अपने आप को एक्सप्लोर कर सकता हूं। ये उसकी थॉट प्रोसेस थी। फिर उसने रिसर्च करा, उस रिसर्च में उसने ये पाया कि यस, मेरे लिए ये branch यहां पर बहुत ज्यादा सुटेबल है और मुझे मिल रही है। फाइनली आज वो बहुत ज्यादा खुश है। नेक्स्ट अपने पास जो थर्ड पॉइंट है, मैंने सेकंड पॉइंट आपसे बोल दिया कि रिसर्च वर्क करना बहुत ज्यादा जरूरी है। Now you can see your interest. देखो अभी मैंने तुमसे कहा था कि तुमको पता चल सकता है कि तुम्हें कौन सी branch लेनी है। अगर मैं इलेवेंथ की मैकेनिक्स में बहुत ज्यादा इंटरेस्टेड हूं, मतलब मुझे मजा आ रहा था वो फोर्स वोर्स की बातें करने में, गो फॉर mechanical इंजीनियरिंग। अगर थर्मोडायनामिक्स में भी interest आ रहा है, गो फॉर mechanical इंजीनियरिंग। अगर इलेक्ट्रोस्टैटिक्स, करंट इलेक्ट्रिसिटी, इसमें बहुत मजा आता है, गो फॉर electrical. अगर सेमीकंडक्टर फिजिक्स में बहुत मजा आ रहा था, गो फॉर electronics. अगर computer में बहुत मजा आ रहा है, एक बहुत अच्छी बात बताता हूं, मैंने जब पहली बार क्लास लेने गया तो इंजीनियरिंग college में मैं एंट्री करी, मैं उस समय प्रोफेसर की, अ, बनने गया था, तो वहां जैसी मैंने एंट्री करी तो मैंने electronics की लैब में घुसा। बीइंग एन electronics इंजीनियर मुझे बड़ा मजा आता है, ठीक। मैंने ना इतनी सारी बातें करी कि देखो electronics वाले ये होते हैं, electronics वाले वो होते हैं, और computer वाले करते क्या हैं? computer वाले बस computer के सामने बैठ के टाइप ही तो कर रहे होते हैं। मेरी किस्मत खराब थी कि वो जो क्लास थी वो computer science की थी। बाद में मैं अपना मुंह छुपा रहा था कि कैसे इन लोगों से बचूं, क्योंकि मैं तारीफ electronics की कर रहा था और वो computer वाले थे, और बुराई कर दी मैंने तो computer science की। ऐसा है नहीं, अपना अपना interest है। उस समय मुझे ऐसा नहीं लगता था, उस समय मैं electronics वाला तो मुझे तो electronics ही सुपीरियर लगता था। ऐसा होता है। खैर, सो अब आप ये देखो कि computer में interest है तो computer science की तरफ जाओ, artificial intelligence की तरफ जाओ। कई लोग अभी एआई प्रेफर नहीं कर रहे हैं, उनको लग रहा है कि नया है, बट आज से चार साल बाद एआई के लिए शायद बहुत सारी वैकेंसीज हो। एक टाइम था कि civil इंजीनियरिंग कोई लेना नहीं चाह रहा था और शायद उसके बाद दस साल बाद इतनी वैकेंसीज निकली civil में कि जिसको देखो उसकी गवर्नमेंट जॉब लग रही थी। रिसर्च बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं फिर कहूंगा ध्यान से। और अगर आपने ये डिसाइड नहीं करा है कि मुझे अभी कंफ्यूजन है कौन सी branch लूं, ये branch लूं, वो branch लूं, college को देखो भाई, college की तरफ देखो और किसी की तरफ मत देखो। देन आप कोई भी नया स्किल लेना चाहते हो, कोई दिक्कत थोड़ी ना है। आप ये सोचो कि मेरा interest computer science में था मगर college को प्रायोरिटी दी मैंने और मैंने उसमें electrical इंजीनियरिंग ले ली, कोई दिक्कत नहीं है, नया स्किल सीखने में कोई बुराई नहीं है। हो सकता है computer और electrical का दिमाग जब तुम्हारा मिलेगा तो बहुत ही शानदार आउटपुट आएगा। सो, कुछ नई चीजों के लिए अपने हाथ, अपना दिमाग खोल कर रखो। इसके बाद branch hype will change any day. अभी मैंने आपसे कहा कि हो सकता है computer science में लोग कहें कि अभी जॉब्स हैं, आज जॉब्स हैं ना यार, आज से चार साल बाद होंगी क्या? एक टाइम था कि electronics इंजीनियरिंग, mechanical इंजीनियरिंग कहा जाता है सदाबहार branch है, बट एक टाइम था कि सबको mechanical ही सबसे पहले चाहिए हो रही थी, electronics ज्यादा हाइप बना के बैठा हुआ था। आज electronics कोई लेना नहीं चाह रहा, या कम लोग ले रहे हैं interest की वजह से, या फिर उसका जो हाइप था वो कम हो गया। सो branch का हाइप कभी भी गिर सकता है, उस बारे में मत सोचो। And always think about college environment, क्योंकि मैं हमेशा कहता हूं IIT is not a college, it's a culture जो उन्होंने वहां पर डेवलप किया है। सो आप जिस branch में जाना चाहते हैं, आप जिस college में जाना चाहते हैं, उसके एनवायरमेंट को देखो, उसके कल्चर को देखो। अगर वो आपको सुटेबल है, अगर वो आपके अकॉर्डिंग है, तो 101% आपका आउटपुट ज्यादा आने वाला है दोस्तों। सो ये था बाबा जी का ज्ञान। branch वर्सेस college बहुत कॉम्प्लिकेटेड इशू है, बट अगर आप इस तरह से सोचोगे तो 101% आप इस कंक्लूजन पर आ ही जाओगे। और लास्ट में एक छोटा सा बात बोल, बोलना चाहता हूं, अगर जरा सा भी कंफ्यूजन है ना branch का, go for college, think about college. और अगर कंफ्यूजन नहीं है, कुछ अलग ही करना चाहते हो इस दुनिया से, उस पर्टिकुलर branch में तुम्हारा बहुत ज्यादा interest है, गो फॉर branch. Branch की तरफ भागो, 101% कुछ ना कुछ आउटपुट अच्छा निकाल कर ले ही आओगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाबा जी की तरफ से जय हो।